उत्राखन में जोशी मट के पास तपोबन में टनल में फंसे करीब 35 लोगों को निकालने का काम दुस्तर पर चल रहा है हमारे साथ उत्राखन के डीजीपी अश्रो कुमार जी है आप से जानने चाहूंगा इस वक्त ताजा हाला क्या है किस तरह से क्योंकि दो दिन हो गए तो वो जो है इसलिए आज हमने प्लान किया है कि किसी तरह से जो 180 डिग्री 180 मिटर्स के बाद देख राइट में टनल जाती है 540 मिटर्स उस पे कहीं से कि शाफ ले करके उसमें अल्टरनेटिव एंट्री की जाए जिससे अंदर के हालात पता चल सके यह परियास हमारा जार और दूसरा अभी तक जो मरत्कों का आकड़ा है जो लोग गायव है उसका सबसे अभी तक का ताज आकड़ा क्या आपके पास है आप लोग कुछ प्लिस कर्मी भी इसमें जी हमारी कल रात तक 26 बोड़ी रिकवर हुई थी आज सुबह हमने जो रहनी में मलबा है उसमें उनमें से एक बोड़ी हमारे प्लिस स्पाई कॉंस्टेबल की भी है गडिया उसका नाम था और जो है संभवता जो दूसरा हमारा मिसिंग था एस्टाइव वह कंड़ परियाग में है के में एक बोड़ी आजिन्टीफाई हो रही है हंड़ परसेंट नहीं है बड़ 90 परसे प्रेक्टिविटी को कैसे अब इस्टब्लिश करेंगा जो फुल बनाने की बात है वो कब तक हो पाएगा देखिए जो जैसा मैंने कहा आज जिपलाइन तो आज एस्टेबलीश होगी यानि तो रोप के थुरू तो आथ से जाना शुरू हो गया और दूसरा वहां पे आई जो कि पूरा के पूरा बेस में उसका खत्म हो गया है जो जो प्रिज है इसलिए कह रहे हैं मतलब एक हफ्ता से महिना कोई भी सिमय लग सकता है एक आखरी सवाल आप तीन दिनों से आपर मवजूद है सारी फोर्सेस डियारव बारते से ना तमाम लोग यहां पर काम करें उ कालमेल काफी अच्छा है बहुत अच्छा कालमेल है जो कि हमने काम भी बाढ़ दिया है इस डियारव को ज्यादा तर सर्च में लगा दिया है और रिलीफ में लगा दिया है और जो आर्मी और आई टीबी पी रिलीफ में लगी हुई है और एंडियारव को भी सर्च में या यह स्क्टाइब करते हैं